नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपकी अपनी YouTube channel RNS education news में। दोस्तों सुप्रभात, आप सभी को गुड मॉर्निंग। तो एक और खबर, नर्सिंग ऑफिसर एंड Pharmacist भर्ती, अनुभव प्रमाण पत्र का झमेला। तो जिस तरीके से चिकित्सा विभाग करता है उसकी मैं मिसाल देना चाहूँगा पूरे देश में कि इस तरीके के जो डिपार्टमेंट्स अगर सभी होने लग जाएँ तो बेड़ा पार ना बेरोजगारों का होने वाला है ना आमजन का होने वाला है। यही हो रहा है राजस्थान चिकित्सा विभाग में। कोई कहने में मुझे शक नहीं है, शंका नहीं है कि जिस तरीके से चिकित्सा विभाग राजस्थान अपने नियम बनाता है या इनके नियम हैं भर्ती करने के या चाहे अदर नियम हो, वो खुद के जाल में खुद ही बुनता हुआ चला जाता है। नर्सिंग ऑफिसर एंड Pharmacist भर्ती की हम बात करने वाले हैं। तो दोनों भर्तियों में एक लाख कैंडिडेट्स ने पिछली बार आवेदन किया था और तकरीबन एक लाख जो आवेदन हुए थे उसमें सबसे ज़्यादा नर्सिंग ऑफिसर में आवेदन हुए थे। और इस बार भी नर्सिंग ऑफिसर में तकरीबन आप ये मान के चलिए नब्बे हज़ार के आसपास जो फॉर्म है वो भरे जाने हैं। और दोस्तों अनुभव प्रमाण पत्र बनाने के लिए उम्मीदवारों को दोबारा करना पड़ रहा है पूरा प्रोसेस। आप लोगों ने अनुभव बनवा रहे हैं, आप लोगों को पता है कि काफ़ी सारे ऐसे ऐसे महानुभाव हैं, अधिकारी हैं जिनको पहले मोटी मोटी फाइलें ले ली, जिनके अनुभव में कुछ चेंज नहीं है। जैसे किसी का पहले नवंबर में दिसंबर में भर्ती आई थी, उस टाइम पे तीन साल का था, अब उसका भाई छः का तो हो नहीं सकता या पाँच का नहीं हो सकता, उसने सब कुछ बनवा रखा था। उस टाइम पे सारी की सारी जो बैंक डिटेल्स जो कुछ भी था सारा का सारा बहुत मोटा चिट्ठा बना करके दिया था। अब फिर से इनको समझ में नहीं आता है, फिर से कह रहे हैं कि भाई वही चिट्ठे बना के लाओ, यानी कि पूरी मोटी फाइल बना के लाओ। दफ्तरों के चक्कर काटिए आप लोग, बैंक के चक्कर काटिए, बैंक सैलरी स्लिप के लिए, डिटेल्स के लिए, और ये पूरी की जो प्रक्रिया है दोबारा से करनी पड़ रही है। हालाँकि कुछ मैं सी एम एच ओ की तारीफ़ करना चाहूँगा, जिसमें सबसे बड़ा जो है जालोर ने सबसे अच्छा काम किया। उन्होंने इस तरीके की जो कोई भी बाउंडेशन से नहीं लगाई जालोर सी एम एच ओ ने, तो उनकी तो तारीफ़ करनी चाहिए क्योंकि उन्होंने इस तरीके के बाउंड, काफ़ी सारे ऐसे ज़िले हैं जिन्होंने फिर से वही वही मोटी मोटी फाइलें, यानी कि जिनका चेंज होता है उनको तो आ, मतलब बात जचती भी है कि उनका भाई चेंज हुआ है या उनका कुछ बड़ा है, तब तो बात सही है। लेकिन यहाँ देखिए आज की दैनिक भास्कर की जानकारी है, सिफू की ओर से नर्सिंग ऑफिसर के सात हज़ार बीस और Pharmacist के अट्ठाईस उनसठ पदों के लिए विज्ञप्ति जारी हो चुकी है। पहले तो बोनस अंकों में बदला और अब अनुभव का प्रारूप बदल गया है, इससे देरी हो रही है। जो पहले अनुभव प्रमाण पत्र बनवा चुके हैं उन्हें फिर से उसी प्रोसेस से गुजरना पड़ रहा है। उम्मीदवारों का कहना है कि चिकित्सा विभाग के अधिकारियों को अनुभव प्रमाण पत्र बनाने के लिए तय समय देना चाहिए। हालाँकि अलग-अलग सी एम एच ने अपने अपने स्तर पर तारीखें तय की है कि इस तारीख तक आप अपनी फाइल जमा करा सकते हैं, लेकिन वो फाइल जमा कराने के लिए कह तो दिया, लेकिन उनमें प्रोसेस बहुत टेढ़ा है। वही चीज़ें हैं जो पहले कर चुके हैं उनको करना पड़ रहा है। इसे कहते हैं लकीर को पीटना, ठीक है, लकीर को पीटना इसी को कहते हैं कि जो फाइल आप पहले बना चुके थे अब उसी को फिर से बनाना पड़ रहा है, वही चक्कर लगाने पड़ रहे हैं और कुल मिलाकर के वक्त ज़ाया हो रहा है। इनको करना ये चाहिए था कि जो पिछला अनुभव प्रमाण पत्र है उसके देख करके बना देना चाहिए था, एक एप्लीकेशन बना लगा ले लगा देनी चाहिए थी। और ज़्यादा से अगर दिक्कत है किसी को तो एक शपथ पत्र ले सकते थे कि मैंने कुछ तथ्य नहीं छुपाए हैं, अगर मेरा तथ्य छुपाए गए हैं या फर्जी पाए गए तो मैं मुझ पर कानूनी कार्रवाई की एक शपथ पत्र अलग से लिया जा सकता था। तो तीन चीज़ों के की दे करके और अनुभव प्रमाण पत्र बन सकता था, लेकिन इनके पास तो यही है। तो पिचहत्तर हज़ार जो इसमें बताया गया है कि पिचहत्तर हज़ार जो आवेदन है किए गए थे नर्सिंग ऑफिसर में, और पच्चीस हज़ार जो आवेदन है फार्मासिस्ट में किए गए थे, ऐसा कहना है दैनिक भास्कर अखबार में जो खबर आई उसके अकॉर्डिंग। लेकिन इस बार जो है <clears throat> nursing officer में आप लोग ये मान के चलिए पिचहत्तर की जगह कम से कम नब्बे के आसपास फॉर्म, पंद्रह हज़ार फॉर्म आसानी से बढ़ जाएंगे। वहीं फार्मासिस्ट की बात करें तो इसमें दो से तीन हज़ार फॉर्म है बढ़ सकते हैं। और जो अनुभव प्रमाण पत्र है उसके लिए यहाँ पर जो कमेटी है वो जांच करेगी। <clears throat> उच्च स्तरीय कमेटी का गठन किया जाना प्रस्तावित है। कमेटी में राजस्थान नर्सिंग काउंसिल होगी, राजस्थान फार्मेसी काउंसिल होगा, आर यू एच एस होगा और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी होंगे। यानी कि जो भी नर्सिंग और पैरामेडिकल के डिपार्टमेंट्स हैं, फार्मेसी के लिए तो फार्मेसी काउंसिल हो गया, नर्सिंग के लिए नर्सिंग काउंसिल हो गया और आर यू एच एस को भी शामिल किया गया है और चिकित्सा विभाग के अधिकारी हैं वो भी रहेंगे, यानी कि वो जांच करेंगे, ठीक है, जो अनुभव है या समा तमाम जो भर्ती प्रक्रिया उनको देखेंगे। अब देखिए सुरेश नवल जी क्या कह रहे हैं, अब तक हमें अनुभव प्रमाण पत्र के लिए किसी तरह की शिकायत नहीं मिली है। संबंधित अधिकारियों को दस्तावेजों की बारीकी से जांच करके जल्द से जल्द नया प्रमाण पत्र बनवाने के निर्देश यहाँ पे दिए गए हैं। इनका कहना है साहब का, ये तो लगातार ऐसे ही कहते रहते हैं। दूसरी बात दोस्तों, <clears throat> एएनएम के आवेदन आज से शुरू होने वाले हैं। छत्तीस, सैंतीस सौ छत्तीस पद हैं एएनएम भर्ती के। आज फॉर्म शुरू होंगे कितने बजे? चार बजे, ठीक है, चार बजे आज फॉर्म शुरू होंगे। चार बजे आज वही फॉर्म भरे जिनको ना तो अनुभव से कोई लेना देना है या नहीं, या, या उनके पास कुछ और नहीं है, ठीक है, यानी कि फ्रेश अगर कोई भरना चाहे तो भरे। कोई भाई पहली बार जिनके अनुभव बनवा रखे हैं एएनएम ने, ठीक है, वो गलतियां ना करे। सबसे पहले आज से एएनएम अनुभव भी बनवा सकती हैं, ठीक है, क्या कर सकती हैं, अनुभव बनवा सकती हैं आज से। अपना जो एक्सपीरियंस है दोबारा से बनवाना होगा सबको। और ये मैं बात काफ़ी बार बता चुका हूँ, चाहे एएनएम हो चाहे तुम जीएनएम हो, कोई भी हो आप, ठीक है, अदरवाइज इन पांच भर्तियों के जो फॉर्म हैं जो हैं दोबारा से सबको भरने पड़ेंगे। सबसे मतलब है पहले भर दिया था तो भी भरना है, अनुभव भी दोबारा बनेगा, नए फॉर्मेट में बनेगा। नया फॉर्मेट हमने आप टेलीग्राम पे डाल रखा है या आपको मिल गया होगा सोशल मीडिया के माध्यम से, व्हाट्सएप ग्रुप में काफ़ी वायरल हुआ है। तो सबको दोबारा से फॉर्म भरना होगा। एएनएम से इस बात को ध्यान दे कि जिन्होंने पहले फॉर्म भर दिया था उन सबको दोबारा से फॉर्म भरना है। जिन्होंने पहले अनुभव प्रमाण पत्र बनवा लिया था, चाहे सी एच ए हैं, चाहे यू टी बी हैं, चाहे कोई भी हैं, तो उनको भी फिर से अनुभव प्रमाण पत्र बनवाना होगा। ये दो चीज़ें बिल्कुल कंपलसरी हैं, इसको लेकर के कमेंट्स नहीं होना चाहिए कि मैंने फॉर्म उस टाइम पे भर दिया था मुझे दोबारा भरना का। नहीं भरोगे तो नौकरी नहीं लगेगी। सीधी स्पष्ट और सरल भाषा में ये बात है।
जो नए प्रारूप में अनुभव नहीं लगाएगा, जो दोबारा से फॉर्म नहीं भरेगा, उसकी नौकरी नहीं लगेगी। इस बात को इस तरीके से भी ले सकते हैं। तो आज एएनएम की चार बजे विस्तृत विज्ञप्ति जारी होगी, ठीक है। विस्तृत विज्ञप्ति का मतलब है पंद्रह सत्रह पेज में नियम कायदे कानून सारी सीटें वगैरह सब कुछ होगा, पढ़ लीजिएगा। हम चार बजे आप तक जानकारी भी पहुंचा देंगे। तो आज से एएनएम के जो फॉर्म है शुरू होंगे शाम चार बजे से 18 जून तक फॉर्म भरे जाएंगे, ठीक है। और एएनएम में पदों की संख्या सैंतीस सौ छत्तीस रहेगी। काफ़ी सारे बच्चे कमेंट करते रहते क्या एएनएम में और पद बढ़ेंगे, तो भाई मुझे कमेंट करने से या कहीं और व्हाट्सएप ग्रुप में लिख, लिखने से पद नहीं बढ़ सकते। हाँ ये है कि नर्सिंग ऑफिसर हो चाहे Pharmacist हो और चाहे एएनएम हो, इन तीन भर्तियों में पद बढ़ने के लिए अगर आप कोशिशें करते हैं, कोशिशों का मतलब है प्रयास करते हैं, तो निश्चित तौर पर और पद मिल सकते हैं। और अगर आप कोशिशें नहीं करेंगे भाई तो देखिए किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना, सरकारों को पड़ता है ना किसी और को, ना मुझे पड़ेगा, ठीक है, जब कोशिशें नहीं करेंगे तो। ये कहानी है। <clears throat> आज से फॉर्म शुरू होंगे एएनएम के, <clears throat> सैंतीस सौ छत्तीस पद रहने वाले हैं। कंपटीशन एएनएम में बहुत टफ रहने वाला है। कोई अगर ये सोच रहा हो एएनएम में कि मेरी तो पचास पचपन परसेंट, पिछली बार तो चालीस गई थी, तो निश्चित तौर पर आप भूल में हैं। कट ऑफ को लेकर के मैंने दो वीडियो जो हैं, <clears throat> GNM की जो कट ऑफ है और एएनएम की जो कट ऑफ है, वो मैंने दोनों वीडियो डाल रखे हैं, ठीक है। और बहुत जल्द लैब टेक्नीशियन और सहायक रेडियोग्राफर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो संडे को मेरे भाई को बहनों को एलटी और आरटी की कट ऑफ मिल जाएगी, ठीक है। Pharmacist में थोड़ा मुझे समय लग रहा है क्योंकि Pharmacist में सिचुएशन बड़ी क्रिटिकल है। Pharmacist के लिए इतना ही कहूँगा कि जो महिला अभ्यर्थी हैं उनके चांसेज लगभग नब्बे प्रतिशत महिला अभ्यर्थियों का चयन हो जाएगा Pharmacist भर्ती में। बाकी मेल का जो है उसका मैं डेटा लेने की कोशिश कर रहा हूँ Pharmacist की कट ऑफ के लिए, जैसे मुझे मिला बता दूंगा। अभी तो फॉर्म भरिए आप लोग, ठीक है। तो ये कहानी है, सबको शुभकामनाएं मेरी ओर से। पैनिक नहीं होना, आप लोग बहुत डर जाते हो, छोटी-छोटी चीज़ें आप लोगों को समझ में नहीं आती, समझने की कोशिश करें, ठीक है। और ये जो चीज़ें होती हैं इनको पढ़ा करें आप लोग, गूगल कर लिया करें किसी से पूछने से पहले कि गूगल में क्या लिखा है, सब कुछ अवेलेबल है। आप लोग सीखेंगे नहीं तो आप अपने घर परिवार में बच्चों को कैसे गाइडेंस करेंगे, तो सीखिए, ठीक है। मुझे भी कुछ नहीं आता था तब मैं यूट्यूब पे नहीं आया था 2018 से पहले, पता ही नहीं होता था कि चिकित्सा विभाग की वेबसाइट क्या है या दूसरी विभागों की वेबसाइट क्या है। आज क्या है, मेहनत की, लगातार काम कर रहे हैं, सीख भी रहे हैं, सिखा भी रहे हैं आप लोगों को, इसलिए आप लोग सीखिए अच्छे से, ठीक है। ये सिफू की वेबसाइट है, कुछ भी दिक्कत हो इस वेबसाइट पर जाओ, कोई भी बात हो इस वेबसाइट पर डेली देख लिया करो कि भाई इस पर नया क्या आया है। इसी वेबसाइट से हम आपको लेकर के बताते हैं। तो सीखना भी, मैं सिखाना भी चाहता हूँ तुम लोगों को, ये नहीं है कि मैंने आया एक कोई लेटर और बता दिया, ठीक है। तो इस वेबसाइट को देखा करिए जब तक ये भर्तियां पूरी नहीं होती तब तक। भर्तियां पूरी होना नहीं होना दोस्तों ये वक्त बताएगा, क्योंकि बहुत लंबी चीज़ें हैं। अब आज से तो एएनएम के फॉर्म हो रहे हैं, 19 जून तक तो कुछ नहीं हो सकता, यानी कि पूरे जून में कुछ नहीं हो सकता, 15 जुलाई तक भी कुछ नहीं हो सकता। और अगर ये लास्ट डेट अगर बढ़ती है पर इनकी फॉर्मों की, तो फिर और चीज़ें आगे बदलती हुई नज़र आएंगी आप लोगों को, ठीक है। सरकार के पास टाइम है सितंबर तक का, उसके बाद आचार संहिताएं लग जाएंगी। आचार संहिता में भी बहुत सारी चीज़ें हैं कि पोस्टिंग हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, को बहुत सारा एक क्रिटिकल सब्जेक्ट है वो आचार संहिता में ज्वाइनिंग, पोस्टिंग, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो ऐसा भी है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आज एएनएम के फॉर्म शुरू होने वाले हैं। नर्सिंग ऑफिसर एंड Pharmacist में प्रोसेस वही करना पड़ रहा है जो पहले से कर रहे थे। हालांकि जालोर सीएमएचओ की मैं तारीफ़ करूँ कि उन्होंने इस तरीके की बाध्यताएं नहीं रखी। अलवर ने भी 17 मई को एक संशोधित आदेश जारी किया था अलवर सीएमएचओ ने, तो उन्होंने कुछ कम किया है, उस बस्ते का वजन जो है अनुभव बनवाने के लिए उसको कम किया है। तो तारीफ़ करनी चाहिए और बताना चाहिए अधिकारियों को कि पहले जो जारी हो चुके हैं उनको कम से कम उसी फॉर्मेट में जो नया फॉर्मेट है उसके साथ जारी करें और उनके चीज़ें लिए जो जारी और जो चीज़ें वो नहीं की जानी चाहिए। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।